देश में जाति आधारित जनगणना के मुद्दे पर महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा है। पटोले ने नागपुर में कहा कि भाजपा देश में जाति आधारित जनगणना इसलिए नहीं करना चाहती है क्योंकि वह धर्म के आधार पर राजनीति करती है।
इस मुद्दे पर कांग्रेस का स्टैंड स्पष्ट करते हुए कहा कि उनकी पार्टी हमेशा से कहती रही है कि देश में जाति आधारित जनगणना जरूर होनी चाहिए। पटोले का मानना है कि इससे देश के कई मुद्दों को हल करने में मदद मिलेगी। इससे पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य में जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की थी। बिहार में जनगणना के साथ ही आर्थिक सर्वेक्षण भी कराया जाएगा। 2 जून को सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में इस प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई थी। बिहार सरकार यह काम अपने संसाधनों के बल पर करेगी। फरवरी 2023 तक इस गणना के आधार पर मसौदा तैयार किया जाएगा। जातीय गणना के पीछे कई तर्क दिए जा रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की माने तो समाज कल्याण और विकास की योजनाओं का वास्तविक लाभ वंचित वर्ग तक पहुंचाने के मकसद से जातीय गणना करना जरूरी है। साथ ही योजनाओं की दशा और दिशा नए सिरे से तय करने के लिए भी जातीय जनगणना करवानी जरूरी है। जातीय गणना के आंकड़े नीतियों और कार्यक्रमों की दशा और दिशा बदलने के बड़े आधार बनेंगे। दावा किया जा रहा है कि जातीय जनगणना की उपलब्धि कई मिथकों को भी तोड़ेगी।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।